नमस्ते दोस्तों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं क्लास 10वीं की बीजगणित की प्रश्नावली, प्रश्नावली 4, दो चरों वाले रैखिक समीकरण। तो आइए जानते हैं हम दो चरों वाले रैखिक समीकरण क्या होते हैं। जिस प्रकार से बीजगणित में हम सभी जानते हैं कि हमारे एक तो होती है चर राशि और एक होती है हमारी अचर राशि। चर राशि और अचर राशि मिलकर हमारे जिस प्रकार से निर्माण करती है उसे बोलते हैं हम बीजीय व्यंजक। और जब हम किसी बीजीय व्यंजक को जीरो के बराबर या किसी संख्या के बराबर रख देते हैं तो वो हो जाती है हमारी समीकरण। जितनी भी चर राशियां होती है हम x y z या ABCD के रूप में हम चर राशियों को लेते हैं, जबकि हमारी जो अचर राशियां होती है वो होती है हमारी 1 2 3 4 हमारी गिनती। तो दोस्तों अब हमारी जो प्रश्नावली है दो चरों वाले रैखिक समीकरण, तो सबसे पहले हमारे पास दो चर इस प्रश्नावली इसके अंदर होंगे। दो चरों वाली रैखिक समीकरण का व्यापक रूप क्या होता है हम उसे देखते हैं। जिस प्रकार से हमें कोई समीकरण दी हुई होती है जैसे 3x - 2y बराबर 4, हमारे सामने ये एक समीकरण है। यहाँ पर आप देख रहे हैं इसमें दो चर है, एक x और एक y। इस प्रकार से ये हमारे पास दो चरों वाली एक रैखिक समीकरण है। रैखिक समीकरण जिस पर जो हमारी चर राशि होती है उस पर घात जो होती है हमारी वो एक होती है। यदि हमारी घात दो हो तो वह हमारी रैखिक समीकरण ना होकर द्विघातीय समीकरण बन जाती है। इसी प्रकार से यदि हमारी चर राशि पर 3 घात 4 घात हो तो वो तृतीय घात की समीकरण और चतुर्थ घात की समीकरण बन जाती है। लेकिन हम यहाँ पर बात करेंगे दो चरों वाली रैखिक समीकरण की। तो देखिए दो चरों वाली रैखिक समीकरण का व्यापक रूप क्या होता है। हम किसी भी दो चरों वाली रैखिक समीकरण को निम्न प्रकार से लिख सकते हैं, जहां हमारा ax plus by plus c बराबर 0, जहां हमारे x और y जो है हमारी चर राशि है, जबकि हमारे a, b और c जो है ये हमारी अचर राशि होती है। दोस्तों यदि हम प्रश्नावली में बात करें तो हमारे इसके व्यापक रूप हम इस प्रकार से देखने को मिलेंगे, a1x plus b1y plus c1 बराबर 0, जबकि हमें एक और समीकरण दी होगी जो होगी हमारी a2x plus b2y plus c2 बराबर 0। जब दोस्तों हम इस व्यापक रूप की बात करते हैं तो हमारे पास यहाँ पर तीन प्रकार के रूप निकल कर आते हैं। जो हमारा पहला होगा प्रकार इस प्रकार से, यदि a1 बटे a2 बराबर नहीं हो B1 बटे B2 के। दूसरा जो हमारा प्रकार रूप सामने आएगा वो आता है हमारे पास जब A1 बटे A2 बराबर हो B1 बटे B2 तथा बराबर हो C1 बटे C2 के। जबकि हमारा तीसरा प्रकार जो होगा जब हमारे पास A1 बटे A2 बराबर हो B1 बटे B2 लेकिन बराबर नहीं हो C1 बटे C2 के। इस प्रकार से जब हमारे पास तीन कंडीशन होगी उस स्थिति में हम समीकरण युग्म के किस प्रकार से हमें मान प्राप्त होंगे, समीकरण युग्म हमारा संगत होगा या असंगत होगा, या हमें समीकरण के कितने जो हमारी रेखाएं होगी ग्राफीय निरूपण में वो किस प्रकार की प्राप्त होगी उसकी बात करते हैं। जब हमारी कंडीशन पहली होगी कि जिस प्रकार से जब हमें इस प्रकार की समीकरणें दी होगी और उसमें यदि हम a1 बटे a2 बराबर नहीं हो b1 बटे b2 के, तो जब हमारी जो रेखाएं होगी ग्राफीय निरूपण में उसमें हमारी रेखाएं एक दूसरे की कैसी होगी, रेखाएं एक दूसरे को प्रतिच्छेद करेगी तथा समीकरण युग्म का अद्वितीय हल होंगे। हमारी जो समीकरण युग्म होगा उसके आपके पास अद्वितीय हल प्राप्त होंगे तथा हमारा समीकरण युग्म जो होगा उसे हम समीकरण युग्म को बोलेंगे संगत हल। जी कौन सा हल? संगत हल। इसका हमें ग्राफ यदि हमारे पास इस प्रकार की कंडीशन बनती है तो उसका ग्राफीय निरूपण जो हमारा होगा वो इस प्रकार से हमारे पास होगा कि जब हम ग्राफ में इन दोनों समीकरण युग्म से जो हमारी रेखाएं प्राप्त होगी वो कहीं ना कहीं दोनों रेखाएं हमारी एक दूसरे को इस प्रकार से प्रतिच्छेद करती हुई पाई जाएगी। जब हमारे पास समीकरण युग्म के हल a1 बटे a2 बराबर हो b1 बटे b2 के तथा बराबर हो c1 बटे c2 के, इस स्थिति में जो हमारी रेखाएं होगी वो जो हमारी रेखाएं होगी एक दूसरे पर संपाती होगी। संपाती होने का मतलब है जब हम ग्राफीय निरूपण में इसको करेंगे तो हमारी जो रेखाएं होगी दोनों की वो रेखाएं एक दूसरे के ऊपर ही हमें प्राप्त होगी। इस कंडीशन में हम कहेंगे जो हमारी समीकरण के हमें हल प्राप्त होंगे वो हल अनंत हल हमें प्राप्त होंगे और हमारा समीकरण युग्म भी संगत हल होगा। समीकरण युग्म का हल कैसा होगा? संगत होगा। लेकिन यदि हमारे पास कंडीशन आ जाती है कि a1 बटे a2 बराबर हो b1 बटे b2 के, लेकिन बराबर नहीं हो c1 बटे c2 के, इस स्थिति में हमारी जो रेखाएं होगी, जो हमारी रेखाओं की प्राप्त होगी वो रेखाएं एक दूसरे के होगी समांतर, तथा हमारे समीकरण युग्म के जो हल हमें प्राप्त होंगे वो कोई हल हमें प्राप्त नहीं होगा। इस प्रकार से हमारे पास ग्राफ होगा। उस ग्राफ में जब हमारी रेखाएं होगी वो कहीं ना कहीं रेखाएं एक दूसरे के समांतर प्राप्त होगी, रेखाएं कहीं भी एक दूसरे को टच नहीं करेगी। इसलिए हमारे यहाँ पर हम कहेंगे कि हमारे पास इस समीकरण युग्म के कोई हल प्राप्त नहीं होंगे, कोई हल नहीं प्राप्त होगा। अतः हम बोल देंगे कि जो हमारा समीकरण युग्म का हल है वो एक प्रकार का असंगत हल है। तो दोस्तों इस प्रकार से हमने यहाँ देखा हमारी तीनों कंडीशन, जब हमें इस प्रकार से जब हमें कोई भी समीकरण युग्म यानी कि समीकरण युग्म यानी कि दो प्रकार की समीकरणें दी होगी, उस कंडीशन में हमारे पास तीन स्थितियां प्राप्त होगी। इन तीन स्थितियों में हमें किस प्रकार से हमारी रेखाओं की स्थिति होगी, किस प्रकार से हमारा हल होगा और हल की स्थिति क्या होगी, हमने तीनों कंडीशनों को देखा और तीनों कंडीशनों के ग्राफ भी मैंने आपके सामने यहाँ पर आपको बताए। अब हम बात करते हैं जब हमें इस प्रकार से हम कोई समीकरण लेते हैं और उस समीकरण को हम रखकर देखेंगे। अब इसके बाद हम ग्राफीय निरूपण में एक समीकरण युग्म लेंगे और ग्राफीय निरूपण भी उसका करके आपको मैं उसका हल आपको बताऊंगा। तो यहाँ पर मैं आपको इसके सामने आप इसको नोट कर सकते हैं। और दोस्तों यदि आपने अभी तक aatmnirbhar classes की ऑनलाइन क्लास को यदि सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को, तो आप ऑनलाइन क्लास को सब्सक्राइब कीजिए तथा डिस्क्रिप्शन में जाकर आप हमारी फेसबुक, इंस्टा, व्हाट्सएप सभी को हमें फॉलो कर सकते हैं तथा हमारी ऑफलाइन classes भी निरंतर भवानी मंडी झालावाड़ क्षेत्र में जारी है। दोस्तों आप हमसे संपर्क कर सकते हैं और अपने घर बैठे अपनी पढ़ाई को पूरे Course को सुचारू रूप से जारी रख सकते हैं। यदि वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।